रेल के पट्री से दूर रहने की हिदायत दी जाती है लेकिन लोग इसे नजर अंदास कर देती हैं और जान को जोखिम में डाल कर पट्रियों पर चलते हैं और हासे की शिकार हो जाते हैं ऐसा ही एक मामला देरशाम सोलन में उस समय पेश आया जब एक व्यक्ति रेल की पट्री से होते हुए अपने घर जा रहा था शिमला से कालका को जाने वाली रेल गाड़ी से टक्रा कर दुरगटना का शिकार हो गया रेल चालक ने जैसे कैसे रेल गाड़ी को रोक दिया नहीं तो इस दुरगटना से व्यक्ति की जान भी जा सकती थी हासे के बाद लोगों ने घायल को उठाकर सड़क तक पहुंचाया इसी बीच 108 एंबुलेंस को सुचित किया गया लेकिन समय पर एंबुलेंस ना पहुंचने के कारण पुलिस की मदस से जीप में डाल कर ही घायल को अस्पिताल पहुंचाया गया घायल को उठाकर लाए यूबक राहुल ने बताया कि वह अपने काम से चुटी करके रेल मारक से घर जा रहा था रेल पट्री के साथ लगते क्लिंक शेतर में रुकी हुई रेल गाड़ी और एकत्रित भीर देखी तो मालुम पड़ा कि कोई व्यक्ती रेल गाड़ी से टकरा कर बुरी तरह घायल हो गया है जिसे उठाकर कुछ अन्य लोगों के साथ सड़क तक पहुंचाया गया इस हास्ते के बास में पर ना तो एंबुलेंस पहुंची ना ही लोगों ने सबब लिया हास्ते के तुरंत बाद ही एक अन्य व्यक्ती को रेल की पट्री के बीच और बीच अपनी मस्ती में गुजरते देखा गया लोग खुद ही हास्तों को नियोता देते हैं मैं सोलन कर आने वाला हूँ मैं अभी अपनी डूटी आफ करके ट्रैक्सियों के रूम के लिए जा रहा था तो आगे काफी भी इकठी हुई थी और ट्रेन घड़ी थी तो एक बंदा ट्रेन से टकरा के निचे गिरा वा था हम लोग उसको निचे से उठाके सरक तक ले आए और यहां से हॉस्पिटल बेजिया उसको